स्क्रीन पर नजर आ रहा है दंगा, काली स्क्रीन सफेद दंगा। जितना वक्त कागज पर दंगा लिखने में लगता है उतना ही वक्त दंगा फैलने में भी। बेहद आसान है ये मेरे मुल्क में। चार अफवाहें फोन पर पहुंची, स्क्रीन पर चमकी और लोगों के तेवर, लोगों के बीच भरी नफरतें उबाल मारने लगी। कायर भीड़ हुजूम में तब्दील हो गई और मारो मारो के नारे सुनकर टूटने के लिए तत्पर हो गई किसी अज्ञात अनजान शख्स पर। यह मैं भाषण क्यों दे रहा हूं? क्या मैं नेता हूं? क्या मैं चाहता हूं कि कोई मेरे हित में दंगा करे? नहीं। नेता भावनाओं को भड़काते हैं, भावनाओं को कवि भी भड़काते हैं और मैं ये उम्मीद करता हूं कि कवि की नीयत ज्यादा दुरुस्त होती है। दंगा, एक कविता सुनाता हूं, गोरख पांडे की कविता। वही गोरख पांडे जिन्होंने हिल्ले ले झकझोर दुनिया लिखा, वही हिल्ले ले झकझोर दुनिया जिसको इंडियन ओशन ने गाया और पूरे देश ने सुना। हिल्ले ले झकझोर दुनिया, जनता की चले पलटनिया। गोरख लिखते हैं दंगा। आओ भाई बेचू आओ, आओ भाई अशरफ आओ, मिलजुल करके छुरा चलाओ। मालिक रोजगार देता है, पेट काट कर छुरा मंगाओ, फिर मालिक की दुआ मनाओ। अपना अपना धर्म बचाओ, मिलजुल करके छुरा चलाओ। आपस में कटकर मर जाओ, आओ भाई तुम भी आओ, तुम भी आओ, तुम भी आओ, छुरा चलाओ धर्म बचाओ, आओ भाई आओ आओ। छुरा भोंक कर चिल्लाए हर हर शंकर, छुरा भोंक कर चिल्लाए हर हर शंकर, छुरा भोंक कर चिल्लाए अल्लाह अकबर। कविता खत्म हो गई है। दंगा, देश का केंद्र मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का केंद्र भोपाल। भोपाल में बीती रात एक प्रशासनिक मसले को लेकर अफवाहों का दौर चला। लोगों से कहा गया दंगा हो गया है, पहुंचो पहुंचो और अपने धर्म को बचाओ। हमारा फर्ज है कि हम अफवाहों को रोकें। हमारा धर्म है कि हम लोगों को सत्य बताएं। इसलिए जब हम अपने हिस्से का काम समेटकर सोने की तैयारी कर रहे थे, रात के साढ़े दस बजे जब हमें यह पता चला कि भोपाल में इस तरह की इस तरह की अफवाहें फैलाई जा रही हैं, तो हमने सोचा नींद को कुछ इंतजार कर लेने दें। और मेरे साथी निखिल ने, जो खुद मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं, इन दंगों की असलियत जानने की कोशिश की और वो असलियत अब हम आपको बता रहे हैं, ताकि अगली बार जब आपको कोई कहे छुरा चलाओ धर्म बचाओ, तो आपको उनके दावों की हकीकत पता हो। क्या है मसला?
कहे और हुए में फर्क होता है, तो हमने इसी फर्क को ढूंढने की कोशिश की कि लोगों ने कहा कि दंगा हो गया है ना, और तो लोग अपने फेसबुक अकाउंट पे, ट्विटर अकाउंट पे और जहां जहां उनको मौका मिल जाता था, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे लोग इस तरह की खबरें चला रहे थे कि भोपाल में दंगा हो गया, बलवा हो गया है।
आप सबसे पहले वो हमें खबरें दिखा दीजिए स्क्रीन पर, ताकि जिनको नहीं पता है वो भी देख लें कि किस तरीके से आपको मूर्ख बनाया जाता है।
हाँ
दिखाइए खबरें। ये भोपाल दंगे में दो हिंदुओं की निर्मम हत्या शांतिप्रियों द्वारा।
ये देखिए सर,
अभी अभी भोपाल सिटी में Peer gate, Hamidia road, Hamidia hospital, Shahjahanabad की ओर लड़ाई दंगे, कर्फ्यू लगा दिया गया। भोपाल दंगे में चौहान शिवराज पठान की पुलिस, अच्छा शिवराज को पठान बताया जा रहा है, पुलिस दे रही मुल्लों का साथ, हिंदुओं के हथियार छुड़ाए जा रहे, मुल्ले हथियार ले बलात्कार कर रहे। भोपाल में दंगे शुरू हो गए। तीन चार अकाउंट हैं जिनसे इस तरीके के मैसेज यहां नजर आ रहे हैं, और भी हुए होंगे।
हाँ जी, सबसे विस्फोटक इसके बाद है ये तो सिक्योरिटी एक्सपर्ट बन गए थे, इनको गुप्त सूचना मिल गई थी कि तीन घंटे बाद दंगा होने वाला है।
अच्छा, तो इन्होंने पहले ही बोल दिया कि आने वाले तीन घंटों में भोपाल में मुसलमान हिंदू मोहल्ले पर हमला कर दंगे फैला सकते हैं, गुप्त सूचना मिली है, सावधान। तो पुरुषोत्तम जी, पुरुषार्थ जी, अच्छा ये narendra modi के समर्थक लगते हैं। मोदी जी को इन समर्थकों से बहुत बचने की जरूरत है। इनका हैंडल है दी नमोनेस्टिक। इनको फेसबुक या ट्विटर पर लिखने के बजाय पुलिस को सूचित करना चाहिए था। फिर क्या हुआ?
फिर अब इसके बाद भीड़ जुटने लगती है और अब हम जो असल घटना है उस पर आ जाते हैं। असल घटना हम बताते हैं, ये हुआ था कि वहां पे तीन चार इलाके आपको बता दिए गए थे। एक इलाका भोपाल, अब दिल्ली से छोटा लगता है पर भोपाल भी बड़ा शहर है, उसके एक इलाके में छोटा बलवा हुआ था, दो तरफ से भीड़ जुटती है, उसमें हिंदू भी होते हैं, उसमें मुसलमान भी होते हैं, उनके बीच में पत्थरबाजी हो जाती है। और
किस मामले, क्यों होती है पत्थरबाजी, भीड़ क्यों जुटती है, मामला क्या है?
हाँ जी, इसके लिए हम डेढ़ महीने पीछे चले जाते हैं। तो जिस इलाके में हमीदिया अस्पताल है, बहुत पुराना अस्पताल,
ये भोपाल का मशहूर हमीदिया अस्पताल है जिसके गेट पर आपको आ, एक ग्रुप के लोग चढ़ते नजर आ रहे हैं। ये उत्तेजित हैं, ये भी बलवा करने में शामिल थे। दंगे के लिए हमेशा दो पार्टी चाहिए, एक शानदार रोचक मुकाबला जिसमें कुछ सर फूटे, कुछ घर जले, है ना, और अखबारों को अगले दिन की सुर्खियां मिले। तो ये सारे बहादुर भी पहुंच गए वहां गेट चढ़ने। मामला क्या है, मामला बताइए असल।
मामला यह कि हमीदिया में रेनोवेशन चल रहा है, बारह सौ बेड का एक नया विंग बनना है।
ये तो अच्छा काम है।
हाँ जी, और और तो इसके लिए वहां की जो पुरानी इमारतें हैं उनको तोड़ने का काम चालू है कि वह
जाहिर सी बात है, पुरानी इमारतें टूटेंगी तभी नहीं बनेंगी।
तो वहां पे एक और क्योंकि हमीदिया अस्पताल उस इलाके में बनता है जहां पे पहले भोपाल के नवाब के समय की इमारतें हैं।
पुराना भोपाल।
हाँ जी, तो वहां पे इमारतें इस तरह की मुगलिया शैली की हैं, वहां पे आपको गुंबद मिलेगा, मीनार मिलेगी, उस तरह की उनकी बनक है।
जी।
तो तो जो दवाई का स्टोर होता था हमीदिया अस्पताल का, उसको तोड़ तोड़ने की बात हुई कि इसको तोड़ के अब नया बना लेंगे। कुछ लोगों ने ऐतराज जताया कि इसकी बनक देखकर ऐसा लगता है कि मस्जिद होगी ये, ठीक है।
अच्छा, ये लोग बनावट देख के पता कर लेते हैं कि ये मस्जिद या मंदिर है।
हाँ, जबकि साठ साल से वहां नमाज नहीं हुई थी, वहां से वहां स्टोर चल रहा है अस्पताल का, चल रहा है, दवाइयां होती
अस्पताल का स्टोर था, लेकिन जब प्रशासन ने यह तय किया कि चूंकि अब 1200 बिस्तरों का नया अस्पताल बनना है, इसलिए ये जो कुछ पुरानी इमारतें इनको हटा के यहाँ पर नई इमारतें बने, तो उसमें एक इमारत थी दवाइयों का स्टोर, जिसे कुछ शातिर लोगों ने यह कहा कि ये मस्जिद है, हो सकती, जबकि उसमें नमाज जैसा कुछ नहीं होता है।
हो सकती है, तब तक तो नहीं होता था, लेकिन प्रशासन ने इसको बहुत सीरियसली लिया।
जी।
उन्होंने कहा कि मामला, और भोपाल में इस तरह की हिस्ट्री रही है, तो उन्होंने कहा कि ठीक है हम दिखवा लेते हैं। उन्होंने जो शहर काजी हैं, आ, उनका नाम है वो मुश्ताक नकवी साहब, उनको भरोसे में लिया, उनकी एक मीटिंग बैठी और उन्होंने कहा कि हम रिकॉर्ड दिखवा लेते हैं इसके।
मुश्ताक नकवी,
तो शहर काजी ने इस, वो राजी हो जा हो गए।
यही सही तरीका है। हम लोग कई बार फेसबुक ट्विटर पे बहुत जल्दी फैसला सुनाने के लिए आतुर रहते हैं। प्रशासन बहुत बारीक रस्सी पर चलता है, खासतौर पर इस तरह के मामलों में जहां पर जरा सी लापरवाही सांप्रदायिक हिंसा को भड़का सकती है। और ऐसे में सबसे अच्छा रास्ता यही होता है कि जिस समाज के लोग प्रभावित हो रहे हैं या आपत्ति कर रहे हैं, उसके रसूख रखने वाले लोगों को मनाया जाए, उनसे संपर्क किया जाए, उनको वस्तु स्थिति से अवगत कराया जाए ताकि वो और लोगों को बता सकें। शहर काजी को बताया गया, फिर क्या हुआ?
हाँ जी, तो इस बात पे सहमति हो गई कि रिकॉर्ड दिखवा लिया जाता है और रिकॉर्ड दिखने के बाद में कलेक्टर बताते हैं कि उसमें आ, कोई ऐसा रेफरेंस नहीं है कि ये इमारत कभी मस्जिद रही होगी,
ये जो रिकॉर्ड थे ये राजस्व के रिकॉर्ड थे। ध्यान रखिए, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जिले का राजा, जिलाधीश, उसका असल काम दरअसल रेवेन्यू का होता है। वो सरकारी कागज जो अंग्रेजों और उसके पहले के भी वक्त से चले आ रहे हैं, कभी मुगलों के जारी, जारी किए हुए रुक के, कभी कोई परवाने, जिससे ये तय होता है कि असल में कौन सी जमीन की मिल्कियत किसके पास है। और इसीलिए जब भी कभी सरकारी जमीन हो, प्राइवेट जमीन हो, उस पर विवाद होता है, रेवेन्यू के पुराने हिसाब निकाले जाते हैं। कलेक्टर ने हिसाब निकाले और बताया गया कि यहां पर मस्जिद का किसी भी वक्त में कोई प्रमाण नहीं था, ठीक,
नहीं मिलता है। तो इसके बाद ये जगह पीडब्ल्यूडी को दे दी जाती है कि आप इसको तोड़ करके अपना निर्माण, एजेंसी है उसको अस्पताल बनाना है।
जो कि वहां एजेंसी होगी, ठीक बात।
उसके लिए जब नींव की खुदाई होती है तो वहां से एक पत्थर निकलता है जिसपे इस तरह का शिलालेख है कि जब पहला विश्व युद्ध हो रहा था तो अड़तीस लोग भोपाल से लड़ने गए थे उस जमाने में, उनकी याद में वो पत्थर वहां पे था। तो इस इस चीज ने इस पूरे मुद्दे को दोबारा जन्म दे दिया। तो कुछ लोगों ने कहा कि जब ये इस तरह का पत्थर निकला है तो क्या पता उस वक्त इबादत होती हो, इस तरह
नहीं नहीं, पर मुझे ये नहीं समझ में आया, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, अव्वल तो यदि वो पत्थर इतना महत्वपूर्ण था तो वो जमीन के भीतर कैसे चला गया, है ना?
हो सकता है।
दूसरी चीज, मुझे आज तक कोई ऐसी मस्जिद नहीं मिली जहां पर मस्जिद के भीतर, हमारे किसी दर्शक को अगर पता हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं, जहां पर मस्जिद के भीतर अंग्रेजों या किसी भी सेना में लड़ने वाले और शहीद होने वाले लोगों के पत्थर मस्जिद के भीतर लगाए जाएं। हो सकता है ऐसा चलन हो, है ना?
ये एक है। और
पर इससे ये आधार कैसे हो गया? और अगर है भी तो आपका कोई भी मजहब हो सकता है, आपके मजहब का ईश्वर यही तो कहता होगा ना कि आप सुख और शांति से रहें। सुख और शांति से रहने के लिए स्वस्थ रहना जरूरी है। इसीलिए हम अक्सर कहते हैं कि मंदिर और मस्जिद से अस्पताल और स्कूल ज्यादा जरूरी हैं।
ये वहां के कलेक्टर ने बिल्कुल यही बात कही कि पूजने के लिए अस्पताल से बेहतर क्या होगा जो आप झगड़ा आपने वो ये उतार लिया।
अरे वाह, मुझे भी कलेक्टर होना चाहिए था फिर तो। जी, फिर क्या हुआ?
और अब इस, इस पूरी कहानी का एक कॉन्ट्रास्ट भी पैदा होता है। दरअसल ये है कि बिल्कुल जहां खुदाई चल रही है उसके बिल्कुल ऑपोजिट एक हनुमान मंदिर है जहां पे पूजा अर्चना होती है।
इस दरवाजे के इस तरफ मैं मान के चल रहा हूं, है ना?
अंदर हम दरअसल सर हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्स है बहुत बड़ा, बहुत बड़ा, अंदर मंदिर भी है, है ना, बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स है, है ना।
उसमें मंदिर भी है हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्स में। वेरी नाइस।
तो वहां पे मंदिर भी है। तो जब प्रशासन को लगा कि कुछ गड़बड़ हो सकती है क्योंकि इस, एक इस तरह का क्लेम आ रहा है, और हिंदू गुटों ने भी ये कहना शुरू किया कि जब मंदिर यहाँ पे सामने बना हुआ है, अंदर से शहीदों का पत्थर निकल रहा है, तो ये मस्जिद नहीं, ये मंदिर रहा होगा, है ना।
अच्छा, तो उधर के भी पाजी लोग आ गए,
हाँ, ये पाजी लोग भी ये जहाँ यहाँ जमा हो जाते हैं। तो, तो,
जहां दुकान चलाने की गुंजाइश दिखी दोनों तरफ के मुख्तार आ जाते हैं। फिर क्या हुआ?
तो एडमिनिस्ट्रेशन फिर एक और महत्वपूर्ण फैसला लेता है। वो आ, सोमवार की सुबह जो हनुमान मंदिर उस पर से लाउडस्पीकर हटा लेता है कि कोई बेजा ऐलान वहां से ना हो जाए। बदमाशी लोग कभी भी कर देते हैं, सावधानी बरती जानी चाहिए।
बिल्कुल सावधानी बरती जानी चाहिए।
और इस शाम को, इस शाम को ये होता है कि हाँ जी, बीती शाम को ये हो जाता है कि जब शाम को नमाज के बाद लोग निकलते हैं तो एक भीड़ उस साइड से आती है, मुसलमान भाइयों की आती है, और बिल्कुल इसी चीज को टाइम करते हुए एक भीड़ आरती करने पे पहुंच जाती है वहां पे।
मंगलवार की शाम, कल शाम, बीती शाम,
तो इसको देखते हुए एडमिनिस्ट्रेशन जो ये गेट है इसको बंद कर देता है क्योंकि अंदर ओपी ना पहुंच जाए।
और एडिशनल लोग ना पहुंचे बाहर के नमाज पढ़ने या आरती करने।
हाँ, हम हमीदिया के पेशेंट एम्स में डाइवर्ट कर दिए जाते हैं, पूरा सील कर दिया जाता है उसे,
ठीक बात है। बताइए, मतलब ये मंदिर मस्जिद की लड़ाई कर रहे हैं और हमारे मरीज जा रहे हैं। बहुत बढ़िया।
मरीज जा रहे हैं, ठीक है।
फिर क्या हुआ?
और इसके बाद अब क्योंकि इनके पास करने को कुछ है नहीं, अंदर नहीं जा सकते हैं, तो एक दूसरे पे पत्थरबाजी।
ऐसे में बहुत सारे लोगों को लगेगा कि ये कैसा पत्रकार है। मुझे लगता है कि प्रशासन को किसी भी मजहब के, चाहे उन्होंने तिलक लगाया हो चाहे टोपी, जो बलवा करे, जो शहर की शांति बिगाड़े, उन पे लठ चलाना चाहिए।
बिल्कुल यही हुआ सर। एक बार इन लोगों को भगा दिया गया वहां से, फोर्स का उपयोग होता है।
अच्छा,
और उसके बाद जो हमने दिखाया व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे जो चल रहा था, ट्विटर यूनिवर्सिटी पे जो चल रहा था, तो दो डबल भीड़ आती है। और तब पुलिस को पहली बार ऐसा लगता है कि हम शायद आउट नंबर हो रहे हैं, तो पुलिस थोड़ी देर रुक जाती है।
ठीक है, और वो लोग रैपिड एक्शन फोर्स जो है एमपी में और एसएएफ को दोनों को सूचना दी जाती है कि आपकी जरूरत पड़ सकती है, आरएफ बुला भी ली जाती है, है ना,
अच्छा, नीली वर्दी वाले लोग दंगा रोकने में सबसे सक्षम पुलिस। जी।
हाँ, उसको बुला लिया जाता है। और उसके बाद फिर, और जब तक कि पुलिस इंतजार करती है तब थोड़ी आगजनी हो जाती है। बारह गाड़ियों की हमें सूचना है कि जला दी गई, और एक पुलिस की गाड़ी भी उसमें थी जिसमें तोड़फोड़ हो गई।
अच्छा, ये, ये कौन से मजहब का ईश्वर है जो ये कहता है कि गाड़ियों को जलाने से शबाब या पुण्य मिलेगा? फिर क्या होता है?
और फिर जब आरएफ आती है तो फिर जब पिटाई होती है तो फिर सबको घर जाना ही है।
लाठी चलती है।
हाँ जी, लेकिन हमने
एक बहुत सुंदर, मैं रोकूंगा आपको। रामचरितमानस बड़ी कमाल की किताब है, और भी कमाल की किताबें हैं, बड़ा अच्छा प्रसंग है उसमें। राम लंका की विजय करना चाहते हैं, समुद्र से अनुनय विनय कर रहे हैं, सेना ने पड़ाव डाल रखा है, हमें रास्ता दे दीजिए। समुद्र रास्ता नहीं देता है। तब तुलसीदास जी ने लिखा है कि विनय न मानत जलधि जड़ गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भय बिनु होए न प्रीत। अर्थात तीन दिन बीत गए, जलधि यानी कि समंदर रास्ता नहीं दे रहा था। विनय न मानत, विनय से नहीं माने, जलधि जड़ ठस था अपने अहंकार में, क्रोध में, गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब। देखिए यहां पर भी कोप के साथ सा शब्द जोड़ दिया है तुलसीदास जी ने। जैसे हम लोगों को है ना गंध, किसी भी तरह की स्मेल, अच्छी गंध, सुगंध, तो वो कोप भी उनका सुंदरता के लिए था कि भय बिनु होए ना प्रीत। हम लोग अक्सर कहते हैं कि हम यहां खड़े बात कर रहे हैं, बाहर किसी ने रेहड़ी लगा रखी है, कोई लड़की अपने दफ्तर से, स्कूल से घर जा रही, कॉलेज से। सरकार हर जगह नहीं होती है, सरकार का इकबाल हर जगह होना बहुत जरूरी है। सरकार की मौजूदगी का एहसास जो कभी-कभी डर के रूप में भी होना चाहिए, उन लोगों के लिए डर के रूप में जो चाहे इस पक्ष के हों, दूसरे पक्ष के भी ऐसी दरवाजा चढ़ रहे होंगे। ये हमें एक तस्वीर मिली, गुंडई दिखाते हैं और प्रशासन को ठेंगे पर रखते हैं। फिर क्या हुआ?
फिर ये हमने दो जर्नलिस्ट से वहां पे बात की है भोपाल में, और जो पेयर था उसमें से एक हिंदू था, एक मुसलमान था।
जी। अच्छा, ये आपने जानबूझ के किया,
नहीं, दरअसल मेरी जिनसे बात हुई स्वाभाविक था, तो
ये स्वाभाविक था। ऐसे मत बताइए, ऐसे लगेगा कि राजनेताओं की तरह हम बैलेंस बात कर रहे हैं और हमारा ये सेकुलरिज्म का फॉर्मूला है कि एक हिंदू से बात कर लो, एक मुसलमान से। दो अच्छे जमीनी पत्रकारों से बात करिए, चाहे वो ईसाई या कुछ और भी क्यों ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जी।
दरअसल वो साथ ही में उस घटना को कवर कर रहे थे।
अच्छा, तो एक ने दूसरे का रेफरेंस दिया, ठीक है।
हाँ जी, तो उन्होंने सबसे पहले साफ साफ बताया कि भोपाल में दंगा नहीं हुआ है, एक इलाके में अस्पताल के सामने सड़क है, है ना, वहां पे बलवा हुआ है और उसको वहीं पे कंटे पत्थर फेंके हैं, भगा दिया है।
हम्म, पत्थर फेंके हैं और पुलिस ने लाठी फटकार के भगा दिया, लेकिन ये फेसबुक पे ज्यादा पत्थर चले।
फेसबुक पे ज्यादा पत्थर चल गया, वहां बड़ा दंगा हो गया।
आप देखिए कि शिवराज को अपील करनी पड़ी।
मेरे प्यारे भोपाल के लोगों से अपील है कि किसी अफवाह पर ध्यान न दें और शांति बनाए रखने में प्रशासन की सहायता करें। यही अपील अंग्रेजी में है और अंग्रेजी में दोबारा लिखा गया है, urge citizens to cooperate with police and authorities. Madhya Pradesh is an island of peace and we'll make sure that it remains peaceful. Shivraj की इस अपील के राजनीतिक निहितार्थ हैं। आप धार की भोजशाला का जिक्र कर रहे थे, उस पर बात करेंगे। शिवराज चौहान भारतीय जनता पार्टी के मुस्लिमों के बीच सबसे ज्यादा स्वीकार्य नेता हैं, है ना?
कह सकते
उनको टोपी पहनने से भी गुरेज नहीं है, उनकी पॉलिटिक्स है। इफ्तार पार्टी भी करते हैं, हज के लिए जो लोग जाते हैं उनको भी विदा करते हैं।
जाते
ये shivraj singh chauhan का भाजपा मॉडल है जिसमें वो सब धर्मों को साथ लेकर चलने की कोशिश करते हैं। वो कितनी राजनीतिक है कितनी नहीं, आप तय कर लीजिए। ऐसे में और कभी भी मेरे ख्याल से भोपाल या मध्य प्रदेश से पिछले 10-12 साल में कोई ऐसे बड़े दंगे की सूचना नहीं आई जैसी उत्तर प्रदेश से लगातार आ रही है, कभी अखिलेश यादव के राज में और कभी योगी के राज में।
हाँ, माइनर आपको इंसिडेंट्स मिलेंगे पर बड़ा दंगा कुछ हुआ नहीं है अभी तक तो नहीं। मतलब जब से आपका ये जो आप जो समय बता रहे हैं दस साल का, उसमें कोई बड़ा दंगा हम नहीं देखते हैं।
एक धार की भोजशाला का मामला है जिसमें हर बार सांप्रदायिक तनाव की आशंका होती है, सुरक्षा होती है।
हो जाती है।
वो क्या मामला है वो भी बता दीजिए लगे यहाँ तो।
मामला वो है कि जैसे यूपी में एक अयोध्या है तो एक एमपी का इन हाउस अयोध्या कहते हैं धार को, और धार में एक पॉलिटिकल एक भाषा में उसे स्ट्रक्चर हम कहते हैं, तो एक विवादित ढांचा है, ठीक है।
ढांचा, विवादित ढांचा,
एक पक्ष कहता है मस्जिद है, ठीक है, एक पक्ष कहता है ये भोजशाला है, जो कि प्रचलित राजा भोज के समय की झगड़ा है।
राजा भोज के स्थान, और उसको लेके आपस में झगड़ा चल रहा है।
तो इस
चलिए ठीक है, तो हम इस झगड़े पर लौटते हैं।
हाँ,
इस झगड़े में फिर क्या हुआ? प्रशासन ने लाठियां फटकारी, लोग चले गए। ये अपील क्या है?
ये ये अपील से ये बहुत प्रॉब्लमेटिक अपील है। दरअसल यही वो पॉलिटिक्स है जिस वजह से आप इसका कहिए कि एक रिश्ता है इसका दंगे से।
कौन है ये मुफ्ती अब्दुल रज्जाक खान?
मुफ्ती अब्दुल रजाक
स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जमीयत उलेमाए हिंद। क्या है ये जमीयत उलेमाए हिंद की पॉलिटिक्स, बताइए।
सर, ये जमीयत उलेमा हिंद का मध्य प्रदेश चैप्टर है।
अच्छा,
हाँ जी, और ये उसके जमीयत के ये हेड हैं। इस अपील में इन्होंने लिखा है कि जो जिस जिस हम मेडिकल स्टोर की बात कर रहे थे, जिसे तोड़ के नया अस्पताल बनना था, उसे ये कह रहे हैं कि वो एक मस्जिद थी जिस जिसको इनको कब पता नहीं इन्हें कब वादा किया गया था कि उसे दोबारा बना।
बता देता हूं अपने दर्शकों को कि ये क्या अपील है। ब्रदरान इस्लाम अस्सलाम वालेकुम। ये ये लिख रहे हैं कि हमीदिया हॉस्पिटल के मेन गेट के अंदर ब्लड बैंक के पास हॉस्पिटल के अंदरूनी बिल्डिंग के दौरान एक कदीमी मस्जिद है जिसका पता, जिसको हॉस्पिटल वालों ने स्टोर रूम बना रखा था। <clears throat> मतलब इनको भी नहीं पता था। अब इनको कैसे पता चल गया? तो बोल रहे हैं कि बिल्डिंग निर्माण के दौरान ऐसा पता चला। पर जैसा कि आपने बताया, हमारे दर्शकों ने सुना कि वहां पे खुदाई से एक शिलालेख पता है मिला है जिसमें सिर्फ ये लिखा है कि भोपाल के नवाब के कौन-कौन से सिपाहियों ने, कौन-कौन से सिपाही खेत रहे पहले वर्ल्ड वॉर में।
हाँ जी, अड़तीस सब सिपाही गए थे भोपाल से, उनकी याद में वो पत्थर है। और इन्होंने, इनका ऐसा कहना है कि वो मस्जिद थी, तो हम सुबह से इन्हें कॉल कर रहे हैं, अभी शाम के मतलब सात साढ़े सात बज रहा है, अभी थोड़ी देर पहले भी किया था। हम इनसे जानना चाहते थे कि आपका जो दावा है कि आप कह रहे हैं कि मस्जिद है, उसका आधार क्या है।
और, और मुफ्ती अब्दुल रज्जाक खान प्रशासन पर, सरकार पर सवाल उठा रहे हैं, कह रहे हैं कि सरकारी अधिकारी नमाज अदा करने से रोक रहे हैं। सभी भाइयों से गुजारिश है कि मस्जिद को आबाद करने में जानो माल से हिस्सा लेकर सवाब दारिन हासिल करें। पता नहीं सवाब दारिन क्या होता है।
रोकी आरती भी गई है, आरती भी नहीं हुई है।
आरती भी रोकी है प्रशासन ने और मस्जिद में नमाज का पढ़ा जाना भी रोका है। रोक भी दे जाना चाहिए अगर आरती या नमाज पढ़ने से सांप्रदायिक दंगे भड़कने की आशंका होती है, जैसा कि इस मामले में हुआ। तो अब ये अपील जारी कर रहे हैं, ये भी भड़का रहे हैं। उस तरफ से भी हमने देखा शुरुआत में कि मैसेज किए जा रहे हैं और शिवराज को भी कोसा जा रहा है, और इस तरफ से भी।
हाँ जी,
यार वो कौन सी कविता है कुमार विश्वास की, मतलब किसी और की कविता है, कुमार विश्वास ने सुनाई थी। इधर भी गधे हैं उधर भी गधे हैं, जिधर देखता हूं गधे ही गधे हैं। ये बात हम मौलवी साहब या उस पक्ष के लोगों के लिए नहीं कह रहे हैं। कुमार विश्वास ने ये कविता सुनाई थी, पता नहीं क्यों मुझे अचानक से याद आ गई। ये बढ़ती उम्र में होता है, हैं? आप संदर्भ भूल जाते हैं, कुछ का कुछ आए बाएं साएं बकने लगते हैं। और क्या क्या बका गया इस प्रकरण में?
तो हुआ ये कि हम सुबह से कांटेक्ट कर रहे हैं, इनके ऑफिस में भी हमारी बात हुई थी, तो हमने कहा कि आप जमीयत से किसी से बात करवा दीजिए जो इसकी जिम्मेदारी ले ले, जो यहाँ लिखा है, आप ही का नोटिस है, उसमें नंबर है, आप फोन भी उठा रहे हैं।
अच्छा, आपने पत्रकार की तरह, जो कि फर्ज होता है, कुछ लोगों को लगता है कि नहीं किया जाना चाहिए, उन्होंने जो फतवे दिए हैं, जो फैसले कर लिए हैं, उन्हीं के मुताबिक तय हो जाना चाहिए, क्योंकि प्रगतिशीलता का झंडा उन्होंने सलीब की तरह ओढ़ रखा है कि दोनों पक्षों की राय ना ली जाए। पर यह अच्छी बात है, यह पत्रकारिता का पहला सबक होता है, किसी भी प्रकरण में शामिल हर पक्ष की राय ली जाए। आपने फोन किया, क्या जवाब मिला?
हाँ जी, फोन में सुबह ऐसा कहा गया कि अभी सो रहे हैं मौलवी साहब, तो आप हाँ जी, फिर
सो रहे हैं। चलिए अच्छी बात है, उम्र दराज होंगे, हो सकता है सो रहे हो। फिर क्या हुआ?
तो हमने कहा कि जमीयत एक बड़ी बॉडी है, आप और किसी जिम्मेदार व्यक्ति से भी बात करा दे जो, क्योंकि हमने इंट्रोड्यूस किया था कि हम, हम The Lallantop से बोल रहे हैं, हमने बाकी रेफरेंसेस भी दिए, पहचान अपनी जाहिर की और कहा कि हम इस बात ऐसे व्यक्ति से बात करना चाह रहे हैं जो हमें बताए कि कैसे आपको पता चला कि वो मस्जिद है।
जी जी, क्या जवाब मिला?
सर कोई सीधा जवाब नहीं मिला, कोई तो मानने को ही तैयार नहीं था कि हम जमीयत से संबंधित हैं। तो फिर हमने शाम को एक और बार को,
अगर वो ये नहीं कह रहे थे तो ये नंबर कैसे छप गए इस पे? तब तो फिर पुलिस उन लोगों को एक मुकदमा करना चाहिए, एफआईआर करनी चाहिए कि उनके नंबरों का या उनकी संस्था का बेजा इस्तेमाल हो रहा है। फिर क्या हुआ?
नहीं सर यहाँ थोड़ी क्लैरिटी हम कर दें, ये थोड़ा मिसकम्युनिकेट हो गया।
जी
ऑफिस में नंबर लग रहा है सही सही, ठीक है, मैं इनसे नंबर मांग रहा हूँ कि रज़ाब साहब से मेर, मेरी आप बात करा दीजिए, ऑफिस में बुला लीजिए, उनका फोन का नंबर दे दीजिए।
अच्छा, हम्म,
अच्छा वो सो रहे हैं, ठीक है, तो दूसरे व्यक्ति का नंबर दे दीजिए जो अगला मुझसे बात कर ले। तो एक व्यक्ति ने तो डिनाई किया कि मैं था, मैं अब हूं नहीं।
ठीक है।
फोन पे कहा कि मैं था, मैं अब हूं नहीं, मतलब
हाँ, मैं जमीयत में बैठता था कभी, अभी मैं उसके बारे में कह नहीं सकता, जिनका नंबर मिला ऐसे।
जिनका नंबर मिला ऐसे एक व्यक्ति। अच्छा,
मैंने शाम को दोबारा फोन किया था तो अब मुझे पता चला कि वो वहाँ कुछ शहरी वितरण टाइप का कुछ कार्यक्रम चल रहा है, तो उसमें भी
सहरी होती है, रमजान का मुबारक महीना चल रहा है, आपको आपके किसी दोस्त ने सहरी पे न्योता दिया?
अभी नहीं दिया है।
चलिए, हमारे असगर अभी आ जाएं, उनकी तबीयत नासाज है, फिर एक सहरी करते हैं दफ्तर में। बताइए आगे।
हाँ जी, तो अभी भी उनके पास समय नहीं था कि हमसे वो बात कर लेते, व्यस्त रहे।
व्यस्त रहे होंगे। हाँ, वैसे भी पत्रकारों के तीखे सवालों का जवाब देने के लिए समय निकालना भी नहीं चाहिए, क्योंकि तब समय निकाल लेंगे तो इस तरीके की अपीलों के लिए समय कैसे निकालेंगे। तो अभी क्या है स्थिति वहां पर?
अभी स्थिति ये है कि इस अपील का कोई स्टैंडिंग तो हमें समझ आती नहीं है, कोई आर्कियोलॉजिकल रेफरेंस नहीं है, कलेक्टर का बयान है कि वहां पे उनके रिकॉर्ड्स में तो मस्जिद नहीं थी, है ना।
जी। हम्म।
तो ये दो तरह के ये दावे हैं जिस जिसके दिमाग में आ गए, एक कह रहा है मस्जिद है, एक कह रहा है कि मंदिर है, और ये एक बेवकूफ़ाना झगड़ा है कि बंद अस्पताल की इमारत रही है, इन, इनकी अपनी दुकान शुरू हो गई है। तो ये बहुत अनफॉर्चुनेट है। और खासकर भोपाल में, जैसे आपने एक, एक, एक कविता से शुरू किया था, भोपाल के कवि हैं राजेश जोशी, उन्होंने भी ये लिखा है कि जब जब दंगा होता है तो पूरा बाजार जल जाता है पर सराफा नहीं जलता है, और सराफा रूपक है ताकत का, पावर का। तो भोपाल के लोग भी और सारे लोग जो इस लाइव को देख रहे हैं वो ये दिमाग लगाएं कि जो लोग पावर में होते हैं और जो पावर, जो कहते हैं पावर सीकर्स होते हैं, उनको को, कोई उनका ऑब्जेक्टिव होता है, उसको पूरा करना चाहते हैं, उसके लिए आप क्यों लड़ मरते हैं? क्योंकि सराफा नहीं जलेगा कभी।
और ये सराफा रूपक है, हमारे जो स्वर्णकार भाई हैं वो ये ना समझें, ये राजेश जोशी कविता है, रूपक है।
हम्म। नहीं नहीं, आप।
अच्छा, एक बात बताइए, इस देश के किसी भी बड़े नेता, धार्मिक नेता या कारोबारी का बेटा या बेटी कभी दंगे में मरा है? या कोई बहुत बड़ा समाज सेवक आजाद भारत में सियासी, मुझे एक नाम ध्यान आ रहा है, एक बहुत बड़े पत्रकार हुए हैं गणेश शंकर विद्यार्थी, कानपुर में सांप्रदायिक दंगे हुए, विद्यार्थी जी को गांधी के सपोर्टर थे, इंसान की महत्ता और महानता पर भरोसा था, दंगा शांत कराने के लिए गए, मार दिए गए। लेकिन आज हम दंगाइयों को याद नहीं कर रहे हैं, गणेश शंकर विद्यार्थी को याद कर रहे हैं। मैं फिर अपनी प्रस्तावना पर लौटता हूं, कभी किसी बड़े ताकतवर आदमी का बेटा दंगों में नहीं मारा जाता है, दंगों में आम आदमी मारे जाते हैं। सांप्रदायिक झड़प में अपने अपने मजहब के देवताओं का, ईश्वरों का, अल्लाहों का नाम लेकर आपको हिंसा करने के लिए जो उकसाते हैं वो बाद में अपीलों तक महदूद रह जाते हैं। फेसबुक पर आग लगाने वाली बातें करते हैं, उनके बहकावे में कतई मत आइए। एक आपने कविता का जिक्र किया, मुझे ये लगता है कि जिस मुल्क में साहित्य की कविता की बात हो वो ज़्यादा सुरक्षित है। और ये कविता मैंने पढ़ी तो किसी और संदर्भ में थी, लेकिन यहाँ पर भी माकूल हो रही, तो मेरे ख्याल से हमें वहीं पर ख़त्म करना चाहिए।
हम बताते हैं किन दुश्मनों से लड़ो। है अंधेरा जहां रोशनी चाहिए, दुश्मनी भूल कर दोस्ती चाहिए, दो मुट्ठी जमी सर पर रखकर कहो, खूबसूरत हमें जिंदगी चाहिए। इस खूबसूरत जिंदगी को मंदिर मस्जिद से कहीं ज्यादा अस्पताल बनाएंगे। आंखें खोलिए, अभी भी वक्त नहीं बीता है, वक्त घड़ी में लगातार बीत रहा है, शाम का वक्त हो गया है और काम हमारा इंतजार कर रहे हैं। निखिल सुबह सवेरे के आए हुए हैं, इन्हें भी घर जाना है, इसलिए फिल वक्त अलविदा कहते हैं। एक और मुद्दे के साथ, एक और खबर के साथ, एक और जमीनी रपट, एक और विश्लेषण के साथ हम फिर लौटेंगे आपके बीच बार बार लगातार, क्योंकि सूरज रोज निकलता है, संघर्ष रोज होता है, रोज ये दुनिया कुछ कदम आगे बढ़नी ही चाहिए। मेरा नाम सौरभ द्विवेदी, यह है मेरे साथी निखिल, कैमरे के पीछे वरुण। शुक्रिया।